नमस्कार दोस्तों, ऑडियो बुक चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमारे चैनल की रीच अधिक हो सके। दोस्तों, इस वीडियो में चित्रकला विषय के अंतर्गत आज बात करेंगे फ्रांसिस न्यूटन सूजा के विषय में। प्रोग्रेसिव artist ग्रुप के अगुआ एवं संस्थापकों में से एक गिने जाने वाले कलाकार फ्रांसिस न्यूटन सूजा का जन्म सन 1924 ईस्वी को गोवा में हुआ। बाल्यकाल में ही उनके पिता की मृत्यु हो गई थी, अतः वे अपनी मां के साथ मुंबई में रहने लगे, किंतु सूजा की अस्वस्थता के कारण उनकी मां ने उन्हें गोवा भेज दिया, जहां वे अपनी दादी के साथ रहते थे। एफ एन सूजा को चित्रकला में रुचि थी, अतः उन्होंने सन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में मुंबई के Sir J J school of arts में प्रवेश लिया। सूजा प्रारंभ से ही विद्रोही विचारधारा के थे, साथ ही कम्युनिस्ट भी। सूजा के जीवन में अनेक ऐसी घटनाएं घटी, जिन्होंने उनके मन पर विपरीत प्रभाव डाला और उन्हें विद्रोही बना दिया। वह थी एक तो पारिवारिक निर्धनता, दूसरे जीवन संग्राम में अग्रसर होने के साधनों का अभाव और फिर अनाकर्षक व्यक्तित्व, जिसके कारण आप दो बार स्कूल से निकाले गए। उनकी मनोव्यथा की ही प्रतिक्रिया है, जिसके कारण उनके रंग और रेखाओं में समाज की पीड़ा और घुटन समाहित है। सूजा को शुरू में मैक्सिको के सुप्रसिद्ध कलाकार दियागो रिबेरा ने अत्यधिक प्रभावित किया। रिबेरा के चित्रण में निर्माण कौशल और संगठन विधि और जोजोरोज के चमकीले रंगों के वैविध्य ने उन्हें इतना प्रभावित किया कि उनके चित्रों पर भी वही छाप बलवती रही। बाद में सेजा, गोगा और मातिस का प्रभाव भी उनकी कला पर पड़ा, जो ब्लू लेडी, धूसर भू दृश्य जैसे चित्रों में द्रष्टव्य है। जॉर्जेज राउले की कला से प्रेरित हो आपने गोथिक पद्धति पर क्राइस्ट और बाइबल की कथा आख्यानों जैसे आदम और ईव का स्वर्ग से बहिष्कार आदि चित्रों का निर्माण किया। मूर्ति कला में खजुराहो की मूर्ति भंगिमाओं ने भी इन्हें विशेष आकृष्ट किया, जिसकी प्रेरणा से आपने प्रणयी नामक शीर्षक लिए चित्र ज्यामितिक रूपाकारों में चित्रित किया। इसके पश्चात भारतीय लोक कलाओं, नीग्रो और मान मूर्तिकला की सहज पुरातनता ने भी इन्हें प्रभावित किया। सूजा ने सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रोग्रेसिव artist समूह की स्थापना की। उनका कहना था कि अपने लोगों के बीच प्रेरणा स्रोत कायम करने के लिए एक ग्रुप की नींव डाली जानी चाहिए, जिसका सहयोग आरा एवं रजा ने किया और नाम प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट्स ग्रुप दिया, क्योंकि प्रोग्रेसिव शब्द में आगे जाने, आगे बढ़ने का मंतव्य छिपा हुआ था। सन 1948 ईस्वी में इसकी पहली समूह प्रदर्शनी हुई। फ्रांसिस न्यूटन सूजा ने एक जगह कहा है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट्स ग्रुप की स्थापना और भारत की स्वतंत्रता लगभग एक ही वक्त हुई।
यह बात सांकेतिक तो जरूर थी, पर बिल्कुल अनायास। सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में उन्होंने portrait of progressive artist group का चित्रांकन किया। सूजा आकृतियों के कलाकार के रूप में मशहूर रहे हैं। उनके नारी चित्रों में आकृतियां अनेक अनुभूतियां, कोमल भावनाएं, उल्लास और आतुरता दर्शाती हैं। मुखाकृतियों के चित्रण में उनकी रेखाएं कटीली, धारदार और शक्तिशाली हैं। रेखांकनों में सूजा की पकड़ गहरी पैठ लिए है। उनके मुख आकार में छोटे, जबड़ा पिचका व मुंह खुला और मुंह पर यत्र तत्र बनाए नाक, कान एवं आंख मुखाकृति को निरुद्देश्य बना देते हैं। उनके द्वारा चित्रित निर्वसनाओं का चित्रण भी प्रमुख है। सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी से ही सूजा इसी प्रकार के नग्न नारी चित्र बना रहे थे, जिनमें दया और सौहार्द का भाव प्रदर्शित है। सूजा कहते थे कि सारी सभ्यता ही निर्वसन है। अश्लीलता की कोई सर्वमान्य परिभाषा नहीं है। उनका कहना था, मैंने शुद्ध कला के समस्त सिद्धांतों को ताक पर रखकर लोभ, दुर्भिक्ष, बलात्कार, युद्ध और मृत्यु को चित्रित किया है। सूली, नारी और दार्शनिक, महात्मा गांधी और मनुष्य की दशा, सर को निकला परिवार, हजरत ईसा, मस्तक, निर्वाण आदि सूता के प्रसिद्ध चित्रों में गिने जाते हैं। प्रारंभ से वर्तमान तक मूर्त चित्रों का सृजन कर रहे सूजा का कहना था कि अमूर्त कला जैसी कोई चीज है ही नहीं। हर मूर्त रचना में अमूर्त तत्व होते हैं। कला में अमूर्त संभव ही नहीं। सन उन्नीस सौ चौरासी में सूजा ने पोर्ट्रेट ऑफ सेनफोई राडमांड बनाया, जो किसी वैज्ञानिक का प्रतीत होता है। केश रहित मस्तिष्क से निकलता त्रिकोणीय आकार पर सूजा कहते हैं, सूरज को पचाकर अपनी जिंदगी के प्रिज्म से इंद्रधनुष बनाओ और ब्रह्मांड तुम्हारा हो जाएगा। सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में सूजा ब्रिटेन चले गए। वे समकालीन पश्चिमी कला को महत्वपूर्ण नहीं मानते, अपितु आधुनिक भारतीय कला को वे चुनौतीपूर्ण बताते हैं। सूजा ने अपने चित्रों का प्रदर्शन मुंबई, दिल्ली, यूरोप तथा अमेरिका के अनेक देशों में किया है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।